अगर सची कामना के साथ भगवान से कोई मनोकाम ना मांगी जाए तो वो अवश्य पूरी होती है ऐसी है घटना के बारे में हम आज आपको बताने जा रहे हैं दरसल यह घटना मद्यप्रदेश के खरगोन जीला मुख्याले से करीब 58 किलो मिटर दूर महेश्वर में इस्तित प्राचीन सीरी ब्रद कालेश्वर महदयो मंदिर से जुड़ी है भगवान के एक अनने भक्त दुआरा मांगी गई मुरादपूरी हो जाने पर भक्त ने भगवान को दीड किलो चांदी से बने मुकुट और कुंडल चड़ाये हैं जिले के माहिश्वर तैसिल के महतवडा के नजदिक बेडिया गाओं के रहने वाले ओम प्रकाश पटेल बताते हैं कि दो वर्सों से वो मंदिर से जुड़े हैं भगवान के प्रति उनकी अटूट आस्ता है मंदिर में होने वाले सरंगार में भी वे रोजाना सामिल होते हैं और भगवान का सरंगार करते हैं उच महने पहले ही उनके पिता गणिश पटेल केदरना दर्सन के लिए गए थे वहाँ पर उनकी तवियत अचानक खराब हो गई पिता के स्वस्त होने की मननत भगवान व्रद कालेश्वर से ली जिसकी तुरंत बाद ही वे स्वस्त हो गए मननत उतारने के लिए उन्होंने देड किलो चांदी से भगवान के लिए मोकुट और कुंडल बनवाए मंदिर के पुजारी ओम प्रिकास सर्मा बताते हैं कि महेश्वर के नर्मदा रिसोट के पास बना व्रद कालेश्वर का यह मंदिर अती प्राचीन है देविया हिल्या बाय होलकर द्वारा इस मंदिर का जिनुद्धार करवाया गया था करीब 22 खंबो पर यह मंदिर टिका हुआ है गर्ब ग्रह में भगवान व्रद कालेश्वर भगवान विष्डू के साथ मोचुद है सिव पुराण में भी महिश्मती नगरी में व्रद कालेश्वर भगवान का उलेक मिलता है आपको बता दें कि अपने बच्चों के निमित पंडितों दौरा महा अविश्यक करवाने सेंदवा की रहने वाले किरनतायल महेश्वर आई थी वह कहना है कि भगवान साक्षात है उनसे जो कुछ भी मांगा जाता है वो मिल जाता है भगवान सारे दुख दर्द दूर करते हैं वह बताती हैं कि उन्होंने भी अपने पोती के लिए भगवान से मननत मांगी थी जो पूरी हो गई वह बताती दिन सोमार्क और सोमार्क रोई इसे सरंगार करते हैं बहुता है इतना कुछ खास मालम नहीं कि परमार बन सका मन्दिर है और मां अईल्य साथ से दूसरे बार इसका जिड़नों दौर हो आता है महेश्वर निवासी रद्यकालेश्वर मंदिर से बोल रहा हूं रद्यकालेश्वर मंदिर सबसे पुरान हां और इनके इस संवक्ष में साथ मंदिर हो रहे हैं यह अईल्य मासाब के समय के पूर के मंदिर बने हुए हैं यहां पर 22 खंबे वाला मंदिर है और यहां पर सब्सक्राइब से अदिरों ए राँन करने इसधर मंदिर के नाम सेमा मेरा नाम किरंट आयले हम लोग से आये हैं हम आज महा अभिशेख है मेरे बच्चों के निमित में ने पुजा बेठाई थी देड़ मेनी की तो आज पुर्णा होती है मंदीर की माननेता है कि ये बहुत पुराना मंदीर है जो भी भगवान से शंकर भगवान से मांगो सारी इच्छा है पूरियती सारे दुख दर्द दूर हो जाते हैं जी मैंने मानता ली थी मेरी पूती के लिए मेरी वो 101 परसंट पूरी हुई है मतलब ये साक्षा तेक अपने को पूरी है कि अगर भगवान पर विश्वास करो भगवान को मानना तो क्या नहीं हो सकता है हर कुछ हो सकता है